दोस्तो आज की वीडियो में हम आपके लिए बताने बाले हैं कैसी अपलीकेशन से परसनल लोन के लिए कैसे अपलाई करते हैं अगर आपके लिए लोन की जरूरत है तो इस अपलीकेशन से आप अच्छा कासा लोन के लिए अपलाई कर सकते हैं तो loan के लिए कैसे apply करते हैं step by step सारी जानकारी आपके लिए मैं बताने बाला हूँ तो वीडियो को सुरू से लेके last तक आपके लिए बहुच करना होगा तो इसके मैं about section में आ जाता हूँ तो बता देता हूँ कि कैसी application आपके लिए कौन कौन से loan provide कराती है सबसे पहले बात कर लेते हैं कैसी application है वो आपके लिए दो तरीके के loan provide कराती है सबसे पहले बात करते हैं कि वो आपके लिए personal loan provide कराती है extent के extent personal loan दे देती है और दूसरी बात है यहाँ पर आपके लिए pay letter limit है वो provide कराती है एक हजार रुपए से लेकर चाल लाग तक का लोन आपके लिए इस अप्लीकेशन से मिल जाएगा और इजली तरीके से आप इसको अपने बैंक अकॉंड में ट्रांसपर कर पाएंगे आप देख सकते हैं कि इजली तरीके से यहाँ पर लिखा है ट्रांसपर टू बैंक अकाउंड आसानी से आप इस अप्लीकेशन में लोन मिल जाएगा आप आसानी से इसमें इमाई भी आप बना पाएंगे तो अप्लीकेशन में कैसे लोन अप्लाई करते हैं चलिए उसके बारे में आपके लिए बता देते हैं तो प्ले स्टोर से अप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है यहाँ पर लिख लेना है कैसी परसनल लोन एप उसके बाद इस अप्लीकेशन को कर लेना है ओपन ओपन करते ही आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस कुल कर आ जाएगा इस परकार का इंटरफेस कुल कर आ जाता है तो आपके लिए कुछ दीर का बेट करना है उसके बाद आपके सामने इस परकार की प्रोसेसिंग चलने लगेगी डाउनलोडिंग नीचे हो रही है डाउनलोडिंग जैसे एपलोड पूरा हो जाता आपके लिए कुछ दिर का बेट करना है उसके बाद आपके लिए क्या करना है अपलाई के ओप्षन पे किलिक कर देना है जैसे हम आपलाई के ओप्षन पे किलिक करेंगे आपके सामने इस परकार का इंटरफेस कुल कर आजाएगा नीचे के साइड में आपके लिए दोनों ट किलिक कर देना समहीपर्मेशन को अलब आपके ये उसके बाद आपके सामने इस परकार इंटरपेस कुल कर आ欸गा अब कैसी में आप तीन तरीके से account को बना सकते हैं सबसे पहले आपके लिए मैं बता दूँ कि अगर आपके पास LinkedIn है तो उससे भी account बना सकते हैं अगर आपके पास Gmail ID है तो उससे भी बना सकते हैं और अपनी Facebook account से भी इसमें account को बना सकते हैं पूरी हो जाती है तो उसके बाद आपके मुवायल लंबर में जो जीमेल आईडी ओपन होती है वो खुल कर सारी आजाएंगी जिस भी जीमेल आईडी से हम अकाउंट को बनाना चाहते हैं उसको आपके लिए सिलेक्ट करना होगा तो मैं उसको सिलेक्ट कर लेता हूँ उसके बाद आपके सामने इस प्रकार से फिर से प्रोसेशिंग चलने लगेगी जैसी ही प्रोसेशिंग पूरी हो जाती है उसके बाद में आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस कुल कर आ जाएगा यहाँ पर अपना मोईल लंबर डालना होगा उसके बाद यहाँ पर गेट OTP के option पे click करना होगा जैसे ही आपना mobile number डालेंगे gate OTP के option पे click करेंगे तो आपके mobile number पर एक OTP जाएगी उस OTP को यहाँ पर fill up करना है या तो automatically fill up हो जाती है उसके बाद आपके सामने इस प्रकार का interface कुल कर आ जाएगा यहाँ पर कुछ लेना उसके बाद मेल यहाँ फीमेल बोड़ा जनकारी बरनी उसके बाद आपनी email ID उसके बाद यहाँ पर date of worth उसके बाद यहाँ पर जैसे भी लिखा education में आप क्या बरना होगा कि हम गुरुजेट है याँ आपने क्या कर रखा है उसके बाद आपके सामने इस प्रकार का इंटरफिस इन को करा जाएगा फिन बने के बाद में आपके सामने आपके लिए क्या करना या नीची की साड में स्कॉल करती ही है अपनी city को भरना होगा उसके बाद यहाँ पर इंपल्या है या बरना और वह ऑद बरक आप कहा वह आपके साइड में स्कूल करनाय का यहँआ नीचे की साइड में स्क्रॉल करेंगे आपके सामने इस परकार का इंटरफेश हुआ करने नेट में इंकम कितनी है वह फिलब करनी होगी उसके वाद सिस्ट कर के खिल और जैसे आप save के option पे click करते हैं तो आपके सामने इस प्रकार का interface खुल कर आ जाएगा, यहाँ पर लिक कर आ जाएगा, और यहाँ पर लिक कर आ जाएगा, दोस्तों नीचे की side में आपकी limit लिक कर आ जाएगी, जितनी भी limit आपके लिए मिली होगी वो यहाँ पर show होती होगी, मत दोस्तों आपके लिए बता दूं कि MPIN क्या होता है, MPIN दोस्तों जब भी आप बनाते हैं तो एक security pin होता है, जैसे कि हम application को open करेंगे, तो वो pin डालेंगे, तभी application open होगी, बरना application open नहीं होगी, तो इस case में जैसे कि कोई भी दूसरा वेखती है, वो आपका application open करता है, तो व दोस्तों यहां पर आपके लिए क्या करना है, नीचे की side में आपके लिए proceed का option मिल जागा, इस पर आपके लिए click कर देना है, जैसे हम proceed के option पर click करेंगे, यहां पर अपना pin को बनाना हुगा, चार अंग का आप कोई भी pin बना सकते हैं, कोई भी आंग का डाल सकते हैं, उसक इसके बाद आपके सामने इस पर का इंटर पर क खुल कर आजाएगा, और पर की side में आपके लिए इस पर का कट का option मिल जाएगा, इसके ट्र है क्रॉस का उप्षण कर देना है क्लिक करते ही आपके सामने इस परकार का इंटर स्कूब कर आजाएगा अब जितना भी लोण अमाउंट आप लिना चाहते है वहां पर अपके यह लिया फिलब करना होगा जैसिकि आप जितना भी लोन लेना चाहते हैं जैसे कि डाइलाग का आपका लोन खुला है आप 50,000 लेना चाहते हैं तो 50 यहां पर फिलप कर दिएगा अगर आपके सामने इस पर करका इंटरफिस कुल कर आज जाएगा अब यहां पर अपने करेंट एडरस आपके लिए फिलप करना होगा उसके बाद यहां पर आपकी फैमिली में फैमिली में रहते हैं कैसे रहते हैं अपने फैमिली के साथ रहते हैं उसके बाद यहां पर आपका एडर्स भरना होगा जो आप जहां रहते हैं उसके बाद आपके लोकल एरिया यहां पर आपकी सिटी और यहां पर आपका इस्टेड भरना होगा उसके बाद सब्सक्राइब करते हैं आपके सामने स्पिरकार का एंटरपेस कुल कर आ जाएगा आपके लिए दोस्तों बता दूं कि यहां पर डिटेल्स है वह अभी पूरी प्लव करने के लिए मैं के लिए क्लिक करते ही मेरे सामने इस परकार का इंटरपेस कुल कर आता तो यहां पान आपके लिए सभी डेटेल्स को भर लेना एंप्लाइट टाइम में नेम बरना है आपके लिए आपके के लिए ने बरना उसके बाद यहां पर बह graph इसके बीड़ करने आपके सामने प्रिकर का इंट्रफिस कर से लिए हो ऐसे बते हैं यहां बंडेक से बहुत बहुत बैंक बंडग्वाइन त्रेंक लोर दो सब्छेखल hackers और उसके बाद यहांपर लिखाsky-la पिण्ट का कोड़ का कहने आप यहांपर आ चाइल होगा चाहिया खेलकरना दोस्तों आपके क्ली हमना की प्रोफाइल है कि तो यहांपर प्रोफाइल में प्रेंट काँप प्रोट करना होगा उसके लिए पर पॉइंट सकते कोई भी दिकत नहीं है बरना आपके लिए भरना ही वर Dimension बैंक की रिक्वायर है इसको आपके लिए भरना ही भरना है तो यहां की सभी डिटेल्स भर लेना उसके बाद उपर जैसे आप सभी जानकारी भर देते हैं उसके बाद आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस कुल कर आ जाएगा यहां पर आपके सभी डिटेल्स है वह 100% complete हो होगी जैसे 100% complete हो जाती है उसके बाद में आपके लिए क्या करना है नीचे की साइड में आपके लिए कॉप्शन मिल जाएगा गेट लोन का इस पर आपके लिए क्लिक कर देना है जैसे आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस कुल कर आ जाएगा अब यहाँ पर आपके लिए बहुत सारे ओफर दिये जाएंगे जिससे यहाँ लोन के लिए अपलाई कर सकते हैं जैसे कि मेरे केसमें यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर मुझे दोस्तों एक लाग तक का लोन अप्रूवर मिला है इसको मैं आसानी से यहां पर दृस्तो एक साल के लिए मिलना है असानी से अप्लाई कर पाईंगे ऐसी सारे आप के सामने खुल कर आते होंगे तो जो भी आपके क्रेड़ी करना चाहते हैं उसको लिए क्रेडिट लिमिट करना चाहता हूं तो आपके लिए सबस्य बात बता दूं कि इस अप्लिक करते हएं तो इस लिमिट से आप사ependickets कर पाएंगे और इजनी तरहीं को अगर आप चाहते हैं तो सब्सक्राइब करना चाहते हैं तो चाहते वी कि चाहते हैं तो इसको लेने के लिए मैं यहां अप्लाइन आपके उप्शन पर किलिक करते ही मेरे सामने इस पर करका एंटरफेस कुल कर आ जाएगा अब यहाँ पर अपनी आपके लिए कि हग्गर आप फंच वहपके लिकर क्रेड़ी के लिए कर कुल कराएक यहाँ उन्ले दस हजार के लिए अपलाई करोंगो तो यहां पर मैं पर दस हजार कर स्थाइट में मैं किलिक कर देता हूं किलिक करने के बाद मेरे सामने इस प्रकार का 관ेंटर्फिस खूल कर आइगा satisfy रिट यह रहा जाएगा जैसी इस परकर इंटर्फिस बैक होकर आ जाता है छोज दीर का वारे करना है उसके वाद धुस्तों फिरकेशन को और उपन करने के वाद यहां पन्यूस्तों माइक हैस का आप्षन मिल जाएगा इस पर आपके लिए किलिक कर देना है इस पर करते ही आपके सामने कार का इंटरफेश कुल कर आ जाता है अब यहां पर कहह रहा है कि आपके लिए इस ई ऐ लोन एक्रिमेंट करना होगा अगराम 10,000 तक का line credit limit है उसको लिए तो आपके लिए मतलब की vie signup agreement करना होगा तो आफल end करने के लिए आपके लिए इस पर click कर देना है click करते ही आपके सामने इस प्रकार का interface कुल कर जाएगा नीची की शार्ड में आपके मौल नंबर पर एक OTP जाएगे जो आपके अधार काइट से लिंक है उस OTP को यहाँ पर फिलब करना है वेरिफाई OTP के उप्शन पर किलिक कर देना है इस पर किलिक करते ही आपके सामने इस पिरकार का इंटरफेस कुल कर आ जाएगा आपको 10,000 तक की लिमिट यहाँ पर मिल चुकी है उपर देख सकते की आपके क्रेड़िट लिमिट है वो 10,000 तक की अवेलबल है और इसकी एक्सपाईर डेट है यहाँ पर देख सकते हैं जो आपकी आते होगी वह एक्सपाईर डेट भी आप सकते हैं अब हैं कि आपके लिमिट है इसको महण नबशे दून कि लिए लेना चाहता ऑपने डाइन्ट के लिए अपने अपके लिहीं अपकी words everything से अगई होगी आमकी बेंक का नेम आचुका होगा उसके बाद आपकी जुबी सब्सक्राइब करेंगे तो आपके सामने इस प्रिकार का इंटरफेस कुल कर आज जाएगा अब यहां पर बोलना है कि जैसे कि आपकी क्रेडिल लिमिट है वो दस हजार तक की है अगर आप आपके सामने इस प्रिकार का इंटरफेस कुल कर आ जाएगा यहां पर आपके लिए भरना होगा उसके बाद आपके लिए प्रोशीट के उप्सन पर किलिक करना हुआ जैसे आप प्रोशीट के उप्सन पर किलिक करेंगे आपके सामने इस प्रिकार का इंटरफेस कुल कर आ जाएगा आपका सक्सिस्पूल है यहां पर हो चुका है आप आसानी से यहां पर अपने लोन लि दिया जाएगा तो इस प्रकार से इस application से आप loan के लिए भी apply कर सकते हैं और credit limit के लिए apply कर सकते हैं बहुत ही अच्छी application है अगर वीडियो आपके लिए पसंद आई हो और अगर आपके लिए कोई भी दिक्कत आ रही है इस application में तो मुझे comment section में आपके लिए जरूर बताना है मैं आपकी पूरी help करने की कोशिश करूँगा धन्रवाद दोस्तो